परिचाए बच्चो इस चित्र में आप क्या देख सकते हैं? सेर्फ हम एक कुट्ता और उसका पिल्ला देख सकते हैं सही इस चित्र में बने बीच क्या समरूप आम का पाधावत पन्ने कर सकते हैं? नहीं, आम का पाधा आम के बीच सही उत्पन हो सकता है तुम सही कह रहे हो तुम्हारे पिताजी के समान कौन दिखता है? तुम या तुम्हारा चचेरा भाई? मैं अपने पिताजी के एकदम समान दिखूंगा नहीं, समान संत्रती उत्पन करने की ये घटना विभिन जीनों की वन्शगदी पर निर्भर करती है उत्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे मेंडल के वन्शगदी के नियम समझना एक चीन के वन्शगदी प्रतिरूप को समझना वन्शगदी के विभिन नियमों की पहचान करना पनेट वर्क और इसकी करना को समझना परिक्षार्थ संकर की पहचान करना मेंडल वाद मेंडल को अनुवन शिक्ता का जनक कहा जाता है उन्होंने पाईसम सेटाइवम यानी मतर की साथ किस्मों पर प्रयोग किया प्रारंब में कुछ कारणों की वजह से उनके परिणाम स्विकार नहीं किये गए लेकिन वर्ष उन्हिस सो में ह्यूगो डीवरीज, कॉर्द कॉरेंस और इरिक्वान शेरमोक द्वारा उनके परिणामों की पुना खोच की गई पाइसम सेटाइवम मतर का पौधा इसके साथ विशेशक मेंडल द्वारा अपने प्रयोग के लिए पाइसम सेटाइवम के चुने गए साथ जोड़े विपरीत लक्षन के थे मतर का पौधा ही क्यूं? मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मतर के पौधे का चयन निमनलिखित कारणों से किया विशेशकों के लिए मतर के पौधे की अनेक किसमें वेकल्पिक रूपों के साथ उपलब्द थी मतर के पौधों में स्वाप परागन होता है इसलिए शुद्ध नसल आसानी से प्राप्त की जा सकती थी मतर का पौधा आसानी से व्रिध्धी कर सकता है मतर के पौधे में छोटी जीवनवदी होती है मेंडल के प्रयोग के चरण मेंडल का प्रयोग तीन चरणों में संपन्य किया गया मेंडल द्वारा नोट किये गए साथ लक्षन जनकों से संत्तिती में पहुँचते हैं कि नहीं ये जानने के लिए उन्होंने साथ प्रकार के पौधों से स्वाप परागण द्वारा उत्पन्न बीच लिए मैंडल ने इन सभी को शुद्ध लक्षण नाम दिया शुद्ध पौधों का संकरण पौधों की दू अलग अलग किस्मों पर परागन से संकर पौधे उत्पन्न करती है जो F1 पीड़ी बनाते हैं संकरों में स्वाप परागन F2 पीड़ी उत्पन्न करने के लिए प्रतेक F1 संत्ति का स्वाप परागन कराये गया एक जीन की वन्शागती मटर के पौधों की लंबी और बौनी किस्मों के बीच एकल संकर क्रॉस निम्ना नुसार है एकल संकर क्रॉस के परिडाम जीन मेंडल ने देखा कि कुछ स्थाई कारक आप परिवर्तित रूप में जनक से संत्तित तक अगरसित होते थे ये कारक जीन कहलाते है अलील जीन जो विपरियास विशेशकों के युक्म के लिए संकेत होते हैं अलील कहलाते है सम युग्मजी जीव अलील के समान युक्मवाले जीव विशम युग्मजी जीव अलील के अलग-अलग युक्मवाले जीव एकल संकर क्रॉस प्रभावी जीन अलील जो अभिव्यक्त होते हैं आप्रभावी जीन जीन जो अभिव्यक्त नहीं होते हैं या प्रभावी जीन की अनुपस्थिती में अभिव्यक्त होते हैं जीनो टाइप किसी लक्षन की संबंधित अभिव्यक्ती के लिए अनुवन्शिक संगटन फिनो टाइप दो जीनों के संयोजन के कारण दिखाई देने वाली दृश्य अभिव्यक्ती विसंयोजन के लक्षन जब युग्मक अर्थ सूत्रम द्वारा उत्पन होते हैं तो जनकी युग्मके अलील विसंयोजित हो जाते हैं और केवल एक अलील युग्मक तक संचारित होता है अलील का ये विसंयोजन एक यात्रिचिक प्रक्रिया है और इसलिए युक्मक में कोई एक अलील होने की संभावना 50 प्रतिशत होती है पनेटवर्ग पनेटवर्ग अनुवन्शिक संकरण में संतती के सभी संभावे जीनो टाइपों की प्राइक्ता की गड़ना करने को एक आलेखिये निरूपन है उधारण के लिए बड़ा T छोटा T यानि नर का क्रॉस बड़ा T छोटा T यानि मादा एक आंतरिक F1 संकरण है निम्ना नुसार पनेटवर्ग बनाने के लिए एक जनक के अलील के एक सेट को सबसे उपर रखें और दूसरे जनन के अलील का दूसरा सेट एक तरफ रखें पनेटवर्ग की करना करना निम्नलिखित उधारण में दर्शाय गई रूप में अलील को केवल एक साथ जोड़ कर संतती की अलील सनचना का निर्धारण करें इस तरह के संकरण से F2 PD में निम्नलिखित परिणाम प्राप्त होंगे तीन लंबे पौधे और एक बौना पौधा तीन बटे एक पिनोटाइप अनुपाथ एक सम्युक्मजी लंबा दो विशम युक्मजी लंबे और एक सम्युक्मजी बौना पौधा यानि एक बटे दो बटे एक जीनोटाइप अनुपाथ संतती का जीनोटाइप इसके प्रजनन अप्रभावी प्रकार के साथ संतती द्वारा ग्यात किया जा सकता है ऐसा संकरण परिक्षार्थ संकरण कहलाता है उधारण के लिए लंबे पौधे के फिनो टाइप में जीनो टाइप दो बड़े टी या बड़ा टी छोटा टी हो सकता है इसका जीनो टाइप निमने लिखे तरेके से निर्धारित किया जा सकता है पहली स्थिती में सभी पौधे लंबे होते हैं इस प्रकार परिक्षार्थ पौधे का जीनो टाइप दो बड़े टी हैं। दूसरी स्तिति में लंबे और बौने पौधे एक पटे एक के अनुपात में उत्पन होते हैं। इस प्रकार परिक्षार्थ पौधे का जीनो टाइप बड़ा टी छोटा टी है। वंशागती के नियम मेंडल के सिधान्त या वंशागती के नियम है प्रभाविता नियम इस नियम के नुसार जोड़े में एक कारक स्वयम को अभिव्यक्ति करता है और F1 पीड़ी में दूसरे की अभिव्यक्ति को रूखता है विसंयोजन नियम इस नियम के नुसार प्रतियक लक्षन के कारक युगमक निर्मान के दोरान विसंयोजित हो जाते हैं ताकि प्रतियक युगमक केवल एक कारक ग्रहन कर सके और सदैव शुध रहे नर और माधा युक्मकों में दो कारकिया विशेशक बराबर आवरिती के साथ प्रकट होते हैं अपून प्रभाविता, सह प्रभाविता और बहु अलील अपूर्ण प्रभाविता ये तब होती है जब एक निश्चित विशेशक के लिए कोई भी अलील प्रभावी नहीं होता है। बहु अलील के साथ देखी जा सकती है। बहु अलील ये एक विशेशक के लिए तीन अलील की उपस्तिती को संदर्भित करता है। उधारण मानव रक्त में तीन अलील A, B, O होते हैं। दूई संकर क्रॉस एक यही समय पर अलग-अलग विस्थलों पर दो जीनों को ध्यान में रखते हुए, दो जीवों के बीच संकरन दूई संकर क्रॉस कहलाता है, जैसा की आरेक में दर्शाया गया है। दूई संकर क्रॉस के परिणाम। दूई संकर क्रॉस F2PD में चार प्रकार के पौधे 9 बटे 3, बटे 3, बटे 1 के पिनो टाइप अनुपात में उत्पन्न करते हैं। दो नए संयोजन उत्पन्न किये जाते हैं, गोल हरा और जुडिदार पीला। एक लक्षण की वन्शागती, दूसरे लक्षण की वन्शागती से सौतंत्र थी। सौतंत्र अव्योहन का नियम। सौतंत्र अव्योहन का नियम। समझात गुण सौत्र के विभन जोडों में स्थित, कारकों या अलील के विभन लक्षण युगमत निर्मान के दोरान अपने विसई योजन में एक दूसरे से सौतंत्र होते हैं। और निशेचन द्वारा संतती में एक साथ आ जाते हैं। क्या आप जानते हैं। पादब जीनों का अध्यन करने के लिए मेंडल के नियमों का अनुप्रयोग, दूतिये पीडी के जैव इंधनों के लिए महतपून, संप्रित, उर्जा फसलों को उत्पन्न करने के लिए लागू किये जाते हैं। जैसा कि सोयबीन उत्पादों की किसमें। सारा हंश आईए, हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में तोहरा हैं। मेंडल ने सबसे पहले इस घटना का क्रम बद्ध अध्यन किया। मेंडल ने बताया कि लक्षणों के नियामक कारक जिनें बात में जीन कहा गया जोड़े में पाए जाते हैं, जो अलील कहलाते हैं। उन्होंने देखा कि संतितित में लक्षणों की अभिव्यक्ती भिन प्रथम पीड़ी यानी F1, दुईतिय पीड़ी F2 और अगली पीड़ियों में एक निश्चित प्रकार से होती है। आप्रभावी लक्षणों की अभिव्यक्ती केवल सम्युग्मजी अवस्था में होती है। दुई संकर क्रॉस में अभिव्यक्त फिनो टाइप अनुपात 9 बटे 3 बटे 3 बटे 1 है। वंशगती के 3 नियम प्रस्तुत करते हैं। प्रभावी विसयोजन का नियम और स्वतंद्र अव्योहन का नियम। मानवरक्त समुह में एक विशेशक A, B, O के लिए 3 अलील होते हैं।